दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar kyari Hindi News चैनल में और इस समय मैं मौजूद हूं झज्जर में। झज्जर में आज संयुक्त ट्रांसपोर्ट मोर्चा का ऑल इंडिया सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है, जिसमें देश भर से ट्रांसपोर्टर यहां पहुंच रहे हैं और हमारे साथ आज चर्चा करने के लिए सतपाल चौधरी जी हैं, जो ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट के चेयरमैन हैं और वर्तमान में वो रोहतक से जुड़े रहे हैं। तो आइए बात की शुरुआत करते हैं। सतपाल जी, सबसे पहले आपका स्वागत है।
बड़ी मेहरबानी आपकी, धन्यवाद।
जी, और आज झज्जर में आप तमाम जो भारत देश के कोने-कोने से ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्टर्स हैं वो यहाँ पर पहुँचे हैं। तो सबसे पहले सीधा सवाल मेरा यही है कि भारत देश की जीवन रेखा माने जाने वाला यह ट्रांसपोर्ट का उद्योग आज किस स्तर पर खड़ा है, क्या कहना चाहेंगे आज झज्जर की इस भूमि से?
मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि आज बहुत अच्छा दिन है जो झज्जर यूनियन ने सब ट्रांसपोर्टरों को अपने यहाँ बुलाया, ताकि मीडिया के माध्यम से हम जितनी भी हमारी प्रॉब्लम है हम आप लोगों को बता सकें और आप सरकार तक हमारी जितनी भी परेशानी है उनको, क्योंकि सरकार हमारी तो सुनती नहीं, मीडिया के माध्यम से कोई बात जाती है तो उसको सबसे पहले देखती है कि वाकई में कोई चीज़ हिंदुस्तान में आज ट्रांसपोर्टर जो बिलक बिलक के चल रहा है उसकी कोई सुनवाई नहीं होती। जब दिल करता है ये डीजल के रेट बढ़ा देते हैं, जब दिल करता है टोल के रेट बढ़ा देते हैं कोई, और उसके बावजूद भी कोई फैसिलिटी ट्रांसपोर्टर को नहीं मिलती। तो मैं आपसे निवेदन करूंगा कि हमारी जो ये सारी आज की जो मीटिंग है इसके अंदर जितनी भी हमारी प्रॉब्लम है आप अपने माध्यम से सरकार को पहुंचाएं और हमारी मुश्किलों को आसान कराएं।
दोस्तों, ट्रांसपोर्ट सुनने में आपको लगेगा कि ट्रांसपोर्ट है, ट्रक है, एक मालिक है, एक लेबर है, एक नौकर है, लेकिन ट्रांसपोर्ट के माध्यम से हिंदुस्तान के एक कोने से दूसरे कोने तक आपके दैनिक उपयोग की वस्तुओं को निरंतर पहुंचाने का सदियों से कार्य करता रहा है ट्रांसपोर्ट विभाग। और आज वही ट्रांसपोर्ट विभाग लाचार है, बेबस है। बकौल सतपाल चौधरी, वो लाचार इसलिए है कि ट्रांसपोर्टर्स की ना सरकारें सुनती हैं, ना अधिकारी सुनते हैं, ना पुलिस और प्रशासन सुनता है। और आज इन्हीं समस्याओं पर मंथन के लिए तमाम जो ट्रांसपोर्टर्स हैं वो झज्जर में एकत्रित हुए हैं। जो भाईचारा ट्रक वेलफेयर एसोसिएशन है, ट्रांसपोर्ट वेलफेयर एसोसिएशन, उसके सौजन्य से आज यहाँ राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया है। कुछ प्रमुख समस्याएं जिनको आप मानते हैं कि यदि इन समस्याओं का हल हो तो ट्रांसपोर्ट लाइन जिंदा रह सकती है या उसमें कुछ परिवर्तन हो सकते हैं।
सबसे पहले तो मैं डीजल के ऊपर चलूँगा।
जी।
हर स्टेट का अपना रेट है और हमने कई बार कहा है इसको एक दायरे में ले आओ ताकि हम ट्रक के ऊपर अननेसेसरी उसके ऊपर लोड डाले रहते हैं। उससे क्या होता है कि हम ये सोचते हैं कि यहाँ डीजल का रेट कम है, उस स्टेट में ज़्यादा है, तो हम डीजल यहाँ ज़्यादा लेने की कोशिश करते हैं। और आरटीए मिल जाता है तो अगर एक किलो भी अगर हमारे पे वेट ज़्यादा आता है तो उसकी मर्जी है पच्चीस हज़ार रुपये फाइन कर देता है।
कोई सुनवाई नहीं करता। भाई गाड़ी चली है, आई है, ऊपर भी हो सकता है, नीचे ये, उसकी कोई नहीं। उसने तो उसी टाइम उठा के उसको चलान कर दिया। तो हम ये चाहते हैं डीजल की प्रॉब्लम को सारे हिंदुस्तान में एक रेट होना चाहिए। और ये जो बार बार ये कहते हैं कि हम हिंदुस्तान का नक्शा बदल देंगे, ये कर देंगे, वो, ये पहले अब देश का नक्शा बदलने से पहले ये ट्रांसपोर्टरों का नक्शा क्यों नहीं बदलते? ये कहते हैं हम तुम्हें फैसिलिटी दे रहे हैं, हम तुम्हें रोड अच्छा दे रहे हैं, रोड के लिए टोल लेते हो, उससे पहले हमारे से आप गुड टैक्स लेते हो, गुड टैक्स आप लेते हो, टोकन टैक्स आप लेते हो, ऑल इंडिया परमिट की फ़ीस आप हमारे से लेते हो, फिटनेस फ़ीस आप हमारे से लेते हो। हर काम के करने के बावजूद भी ये एक्स्ट्रा हमसे टोल चार्ज करते हैं, जो कि नहीं होना चाहिए। और मैं दिल्ली के अंदर हमारे सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है ना, वो हमें दिल्ली जाने के लिए है। एक तरफ तो ये कहते हैं भाई एनजीटी ने ये 18 डिस्ट्रिक्ट हरियाणा के ये कर दिया भाई इसके अंदर 10 साल से ज़्यादा डीजल व्हीकल नहीं चलेगा। हम कहते हैं एनजीटी, हम ये चाहते हैं सरकार से कि एनजीटी का जो है ये दायरा घटाया जाए, जिससे कि हमारे ट्रांसपोर्टरों का जीना हराम हो गया। 10 साल के अंदर 7 साल में तो गाड़ी की किस्तें कंप्लीट होती हैं, उसके बाद क्या है, अगर उसको हम गाड़ी को देते हैं सवा तीन लाख रुपए की, वो तोल के बिकती है स्क्रैप में, तो मेरा ट्रांसपोर्टर तो फिर स्क्रैप का ही काम करेगा ना। उसने सारी ज़िंदगी अपनी लगा दी, सात साल के बाद वो सवा तीन लाख रुपए का मालिक रहा, इससे आगे नहीं चला। उससे तो अगर वो लेबर करे तो मैं ये समझता हूँ कि उससे ज़्यादा चलेगा वो। तो मैं ये चाहता हूँ कि एक तो इस चीज़ से हो, दूसरा दिल्ली के अंदर भी जाते हैं, एक तरफ कहते हुए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने कहा है कि आप दिल्ली के अंदर व्हीकल डीजल नहीं ले जा सकते, पॉल्यूशन होता है। ग्रीन टैक्स काटते हैं तो केजरीवाल पता नहीं कहाँ घूमता है, नजर आता है। उसके बाद वो व्हीकल सारी दिल्ली में घूमे, उसको कोई पकड़ने वाला नहीं है। अगर पैसे दे के ही है तो ये 18 डिस्ट्रिक्ट में जो हमारे ये कर रखा है, तो ये तो और दो हज़ार रुपये लगा के इन बेचारों का जीना हराम कर रखा है गाड़ी वालों का। दस साल के अंदर आप भी, आप ही बताओ मेरे को कि बस दस साल का वो ट्रांसपोर्टर बेचारा अपनी गाड़ी के सात साल का लोन कराने के बाद उसको सवा तीन लाख का मालिक रह जाता है। तो मैं ये चाहता हूँ कि जितनी भी बारीकी से काम हो सके, सरकार एक तरफ तो ये कहती है कि जी हम सारे देश में एक कानून बनाएंगे, और हम ट्रांसपोर्टरों के लिए हर स्टेट का अलग कानून है। कहीं चले जाते हैं, कोई इनको बेचारे को कोई फैसिलिटी नहीं, ना जाने की, ना आने की, ना बैठने की, ना उठने की। कोई तो बताए भाई ये क्या क्या अपना करना चाहते हैं। अगर आपने इसी तरह करना है तो जैसे हम पहले भुगत रहे हैं तो आगे भी ऐसे भुगते रहेंगे। हमारी अगर कोई मदद करेगा तो मैं ये समझता हूँ, मेरे दिमाग से ये है, या तो हमारी यूनिटी और यूनिटी के साथ मीडिया। अगर हमारी को सुन सकता है, वो यूनिटी हमारे ट्रांसपोर्टरों ने दिखानी पड़ेगी। जैसे कि अब पीछे किसान मोर्चा ने अपनी यूनिटी दिखाई थी, उसके अंदर कामयाब हुए। ऐसी यूनिटी अगर हम कर सकते हैं तो मीडिया हमारी मदद करेगा। अगर खाली हम मीडिया से ही लेके चलेंगे और अपने काम पे लगे रहेंगे तो हम पहले से भी बदतर हमारी ज़िंदगी हो जाएगी। तो मैं आपसे फिर निवेदन करूँगा कि हमारी प्रमुख मांग जो जो है, अब मैंने आपको बताई है, इनको कराओ, नहीं तो ट्रांसपोर्टर हिंदुस्तान का बिल्कुल बर्बाद हो जाएगा। और उसके अगर वो बर्बादी पे जाएगा तो अच्छाई की बजाय वो बुराई की तरफ जाएगा। उसको अपने बच्चों को पालने के लिए कोई ना कोई और धंधा करना पड़ेगा, जिससे कि कल को उसकी बेचारे की अपनी भी ज़िंदगी खराब होगी और उसके परिवार की भी ज़िंदगी खराब होगी।
दोस्तों, एक और सरकारें जहाँ दावा करती नजर आई हैं रोजगार के बढ़ावे को लेकर के, प्रत्येक सरकार चाहे कोई भी सरकार रही हो वो रोजगार को लेकर के प्रमुख मुद्दा रहा है। चुनाव के दौरान की बात करें, और जब रोजगार, जब आदमी ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम से अपना स्वयं का रोजगार चुनता है तो उसके सामने ढेरों समस्याएं आती हैं। जैसा कि सतपाल चौधरी, ये तकरीबन सभी पूरे देश के ट्रांसपोर्टर्स की प्रॉब्लम्स है। सबसे बड़ी बात यह है कि जब आप अपना कार्य करते हैं, जब आप ट्रांसपोर्टर बनते हैं, तो उसके सामने जो समस्याएं हैं, जो सबसे बड़ा मुद्दा है भ्रष्टाचार का, आज कोई भी अछूता नहीं है। सबको पता है कि एक ट्रांसपोर्टर से और एक गाड़ी ऑनर से या ड्राइवर से किस तरह का व्यवहार किया जाता है, किस तरह से उसको मजबूर किया जाता है कि वो भ्रष्टाचार में लिप्त हो, वो उन करप्ट अधिकारियों के सामने झुक जाता है। बहुत सारे खर्च करने के बावजूद भी आज ट्रांसपोर्ट की हालत बद से बदतर है। व्यवस्था जिम्मेदार है, सरकारें जिम्मेदार है, या वो करप्ट अधिकारी जिम्मेदार हैं जो मजबूर करते हैं तमाम जो ट्रक ऑपरेटर्स हैं या किसी भी तरह का ट्रांसपोर्ट है हिंदुस्तान में। अगर आप किसी भी ट्रांसपोर्टर से सीधे-सीधे बात करोगे तो वो यही कहेगा कि मैं मजबूरी में ये कार्य कर रहा हूं, मैं अपनी जीविका उपार्जन के लिए ये धंधा मैंने अपनाया हुआ है। लेकिन उसके मन में एक टीस रहती है सरकारों के प्रति, करप्ट अधिकारियों के प्रति, और यह व्यवस्था सदियों से चली आ रही है। आज भी यह जस की तस वही समस्या है। कभी आरटीओ का चालान, कभी पुलिस का चालान, कभी नो एंट्री का चालान, तो कभी किसी तरह का चालान। ये इतने सारे चालान हैं, जैसा कि सतपाल चौधरी ने भी बताया है। जब सड़क पर हम लोग चलते हैं तो टोल टैक्स क्यों, और यदि टोल टैक्स है तो अन्य तरह के टैक्स जैसे road tax, permit, all India tax, जितने भी टैक्स हैं, ये इस तरह की चीजें एक ट्रांसपोर्टर को मजबूर कर रही है। आज उन सब समस्याओं के समाधान के लिए झज्जर में जो संयुक्त ट्रांसपोर्ट मोर्चा है इंडिया, उसकी बैठक बुलाई गई है। सरकारें इस ओर अवश्य ध्यान दें। करप्ट अधिकारियों के लिए एक चेतावनी है, यदि यह यूनिटी जिस तरह से किसान मोर्चे की और किसान आंदोलन की बात की जा रही है, जब तमाम देश के ट्रांसपोर्टर्स एक होकर के अपनी यूनिटी के साथ ये मांगे उठाएंगे, दिक्कत आएगी, आम पब्लिक को भी समस्या आएगी, सरकारों को भी समस्या आएगी। तो समय रहते ट्रांसपोर्टर की इन दुविधाओं की ओर, इनके प्रॉब्लम्स की ओर ध्यान दिया जाए, ताकि हिंदुस्तान का यह सबसे बड़ा रोजगार प्रदान करने वाला एक माध्यम हो सकता है। मेरी नज़र में मुझे लगता है कि ट्रांसपोर्ट हिंदुस्तान का सबसे संगठित और सबसे मजबूत रोजगार प्रदान करने वाला एक ऐसा उद्योग है जिसमें अनपढ़ से लेकर के गरीब आदमी से लेकर के तमाम जो 36 बिरादरी विभिन्न धर्मों के लोग एक साथ जुड़ करके ट्रांसपोर्ट से जुड़े रह सकते हैं। यहाँ ना जात है, ना भाषा है, ना वर्ग है, ना भेद है, यहाँ कोई अंतर नहीं है। ऐसा ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट, ऐसा ट्रांसपोर्ट सर्विस पूरे हिंदुस्तान में देखने को मिलती है।